ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। सिर्फ एक चुटकी आपको काली मिर्च लेनी है और आप जो भी परीक्षा देने जा रहे हैं, चाहे आपकी जीवन की परीक्षा हो या फिर आपके नौकरी की परीक्षा हो, आप सभी परीक्षा में पास ज़रूर होंगे। पूज्य गुरु जी की कथा से मैंने सुना है, आपको बताने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। बहुत ही छोटी सी वीडियो है, ध्यान से सुनिएगा। लेकिन हमेशा की तरह कहूँगा, वीडियो को लाइक आप नहीं करते हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से इस वीडियो पर आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। पीछे से जो आवाज़ आ रही है उसको इग्नोर करिएगा और बहुत ही ध्यान से उपाय को सुनिएगा। आप, आपको लेना क्या है, आपको लेना है काली मिर्च, ठीक है। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर बता दूं कि जो काली मिर्च की कीमत है ना, वो सात सौ रुपये किलो है, ठीक है। सात सौ रुपये किलो है, तो आपको ज़्यादा नहीं लेनी है कि आप एक चम्मच दो चम्मच लेने, नहीं, आपको चार से पाँच दाने लेने हैं और उसको अच्छे तरीके से कूट लीजिएगा, पीस लीजिएगा। जब ये पाउडर के फॉर्म में हो जाए उसके बाद आपको क्या लेना है, आपको लेना है कच्चा दूध। क्या लेना है, कच्चा दूध लेना है। कच्चा दूध वो दूध होता है जो दूध आंच पर ना रखा गया हो, मतलब कि जो चीज़ गर्म ना की गई हो, जो चूल्हे पे ना रखी गई हो, जो गैस पे ना रखी गई हो, वो होता है कच्चा दूध। आपको जो पाउडर निकला है, आपने इसको पीसा, उस पाउडर को आपको उस कच्चे दूध में डाल लेना है। छोटा सा लोटा लीजिएगा, उस लोटे में दूध को भरिएगा और आपको पिसी हुई जो काली मिर्च है उसको उसमें डाल लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको जाना है बेल पेड़ के नीचे। आप एक गमले में हो, आप एक घर के बाहर हो, किसी मंदिर के पास हो, वहाँ पर आप जाएंगे और आधा ही चढ़ाना है, ठीक है। मान लीजिए लोटा है तो आप आधा ही चढ़ाइएगा, आधा बचाइएगा, आधा यहाँ पर आपको चढ़ा देना है माता पार्वती, माता सती का नाम लेते हुए और आपको जो परीक्षा देनी है उसका स्मरण करते हुए। दूसरा आपको काम क्या करना है, जो आधा बचा हुआ है ना लोटे में आपके, उसको आपको भोले बाबा के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ को समर्पित करनी है। अगर आप भोले बाबा के मंदिर में जाकर के ये काम कर सकते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर मान लेते हैं कि आप वहाँ तक नहीं जा सकते हैं तो आप अपने घर में भी भोले बाबा को ये चीज़ समर्पित कर दीजिएगा। आधा आपको चढ़ाना है बेल पेड़ के नीचे और आधा आपको चढ़ाना है भोले बाबा को, जो भी परीक्षा आप देने जा रहे हैं उस परीक्षा का स्मरण करते हुए, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम बात करिए कर लेते हैं कि कौन से दिन करना है। जब आपकी परीक्षा हो, ध्यान से सुनिएगा, जब भी आपकी परीक्षा उसके पहले ही कर लीजिएगा, एक दिन, दो दिन, पाँच दिन पहले कर लीजिएगा इस उपाय को, उसके बाद परीक्षा देने ज़रूर जाइएगा। अब हम बात करते हैं कौन से दिन करना है। किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं, इसकी कोई भी पाबंदी नहीं है। बस रात के समय पर न करिएगा, दिन में ही कर लीजिएगा, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पढ़ते नहीं हैं लेकिन ये उपाय ज़रूर करेंगे। मैं आपको बता दूं, अगर आप पढ़ते नहीं हैं तो इस उपाय को मत करिएगा, क्योंकि कोई फ़ायदा आपको नहीं होगा। क्योंकि उदाहरण के तौर पर आपको समझाता हूं कि जब जितने भी देवता हैं वो सभी के सभी अमर हैं, लेकिन अमर होने के लिए भी उनको मेहनत करनी पड़ी थी। समुद्र मंथन में उनको जो कलश मिला था अमृत का, उसके लिए भी उनको राक्षसों से लड़ना पड़ा था, उनको बहुत मेहनत करनी पड़ी थी, तब जाकर के सभी के पास एक एक बूंद आई थी। तो अगर किसी देवता को, सभी देवताओं को अगर मेहनत करनी पड़ी अमृत को पीने के लिए, तो हम सभी तो फिर भी एक इंसान हैं। तो आप अगर मेहनत करते हैं और किसी कारणवश, किसी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, परीक्षा में पास नहीं हो पा रहे हैं, तो इस उपाय को करिएगा। जिस भी कारण से रुक रहा होगा आप परीक्षा में पास हो जाएंगे। बहुत ही छोटा सा उपाय था, करके देखिएगा, निश्चित तौर पर आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। लोटा लीजिएगा, लोटे में कच्चा दूध डालिएगा, उसमें पिसी हुई थोड़ी सी काली मिर्च एक चुटकी डालिएगा और उसको आधा चढ़ाइएगा बेल पेड़ के नीचे और आधा चढ़ाइएगा भोले बाबा को समर्पित करिएगा। सिर्फ इतना ही छोटा सा उपाय करना है, आपको निश्चित तौर पर सफलता ज़रूर मिलेगी। कोई भी दिक्कत होती है नीचे comment में आप लोग ज़रूर पूछा करिए, हर किसी के रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ किया करिए और।